रूस और यूक्रेन का युद्ध अभी भी लगातार जारी है, लेकिन ये युद्ध सिर्फ रशिया और यूक्रेन के बीच नहीं रह गया है, बल्कि कई देशों का इन्वॉल्वमेंट अब इस युद्ध में देखा जा रहा है। हाल ही में रशिया और ईरान की दोस्ती से अमेरिका में खलबली मच गई है। अमेरिका डर गया है और अमेरिका के पसीने छूट रहे हैं। लेकिन ऐसा क्यों हो रहा है ये आपको बता देते हैं। दरअसल हाल ही में ईरान ने रशिया की मदद का ऐलान किया, 200 से ज्यादा बैलिस्टिक मिसाइलों को देने का ऐलान किया, जिसके बाद अमेरिका के पसीने छूट गए हैं। ईरान की FATH-360 ballistic missile की रूस की आपूर्ति ने अमेरिका को भी डरा दिया है। यहां तक कि यूरोपियन यूनियन ने सप्लाई की खबर की पुष्टि हो जाने पर ईरान पर और कई प्रतिबंध लगाने की चेतावनी जारी कर दी है। आखिर रूस और यूक्रेन युद्ध में इस्तेमाल होने वाली ये मिसाइलें ऐसी क्या खास हैं और इनमें क्या खूबियां हैं जो इसे बेहद खतरनाक और मारक बनाती हैं, ये आप जान लीजिए, जिससे अमेरिका डर गया है, अमेरिका के पसीने छूट रहे हैं। दरअसल FATH-360 एक SRBM missile है, जिसका मतलब होता है शॉर्ट रेंज बैलिस्टिक मिसाइल। ये मिसाइलें अपने सटीक निशाने और मोबिलिटी के लिए जानी जाती हैं। इनकी मोबिलिटी इतनी शानदार है कि इन्हें ट्रेस करना मुश्किल होता है, बहुत मुश्किल। FATH-360 ठोस ईंधन वाली बैलिस्टिक मिसाइल है, जिसके बारे में दावा किया जाता है कि इसकी सीमा लगभग 75 मील है। ये दुश्मन के सैन्य प्रतिष्ठानों और बुनियादी ढांचे को तहस नहस करने की क्षमता रखती है। इस एक मिसाइल का वजन सात सौ सत्तासी किलोग्राम बताया जाता है। इसकी गति यानी स्पीड की बात करें तो MACH 3 से 4 है। लिड फ्यूल से बनी हुई ये बैलिस्टिक मिसाइल 120 से 300 किलोमीटर की सीमा के साथ तेजी से तैनाती कर सकती है। FATH-360 150 kilogram का वॉरहेड कैरी कर सकती है। अब चूंकि ये छोटी है और मोबिलिटी देती है तो इसका इस्तेमाल करने वाला कई तरह से रूस को अपर हैंड देगा। इसके इसी डिजाइन के कारण इसे रोकना मुश्किल ही नहीं, नामुमकिन हो जाता है। तो ये बैलिस्टिक मिसाइल कितनी खतरनाक है ये तो आप जान रहे हैं। ये एक खास तरह के अत्याधुनिक गाइडेंस सिस्टम का इस्तेमाल करती है। सैटेलाइट नेविगेशन के जरिए 30 मीटर की एक्यूरेसी हासिल भी कर लेती है।
FATH-360 truck पर लगे सिस्टम से लॉन्च किया जाता है, जो कई मिसाइलों को तैनात करने में सक्षम भी है। विशेषज्ञों का मानना है, एक्सपर्ट्स का यह कहना है कि मॉस्को के पास अपनी खुद की बैलिस्टिक मिसाइल है, लेकिन FATH-360 की आपूर्ति से रूस को अग्रिम पंक्ति से परे अपने टारगेट को निशाना बनाने में ताकत मिलेगी, इसीलिए अमेरिका डरा हुआ है। ईरान के रूस को मिसाइल देने के रिपोर्ट्स के बीच यूक्रेन और अमेरिका में मची खलबली पर ईरान ने सख्त रिएक्शन दिया। ईरान ने कहा है कि हम पर मिसाइल सप्लाई का आरोप वो लोग लगा रहे हैं जो युद्ध में एक पक्ष विशेष को सबसे ज्यादा हथियार देते रहे हैं। ईरान ने कहा है कि रूस को मिसाइलें भेजे जाने की रिपोर्ट मनोवैज्ञानिक युद्ध है और ईरान किसी भी एक पक्ष का सपोर्ट नहीं करता है, जबकि खुद अमेरिका की ओर से यूक्रेन को रूस यूक्रेन युद्ध में फाइटर जेट और मिसाइल दिए जाते रहे हैं, ऐसा ईरान का कहना है। यूक्रेन ने भी रूस को हथियारों की मदद मिलने पर आपत्ति जताई है। ईरान के विदेश मंत्री ने कहा है, ईरान के आरोप ईरान पर आरोप लगाने वाले वो लोग जो युद्ध के एक पक्ष के सबसे बड़े हथियार निर्यातकों में से एक हैं। ईरान ने एक बार फिर कहा कि तेहरान रूस यूक्रेन युद्ध का हिस्सा नहीं है। तो वहीं रूस ने कहा कि हमने ये रिपोर्ट देखी है, इस बार ऐसा नहीं होता कि इस तरह की जानकारी सच हो। हर बार ऐसा नहीं होता है कि जो जानकारियां मिल रही हैं वो सच ही साबित हो। कुल मिलाकर अगर देखा जाए तो ईरान ने जो मदद का ऐलान रूस को किया है उसके बाद से ही अमेरिका में खलबली है, क्योंकि ईरान का ये कहना है कि हमेशा से ही रशिया और यूक्रेन के युद्ध में अमेरिका मदद करता आ रहा है यूक्रेन की, और ऐसे में इसीलिए अमेरिका ये सोच रहा है कि ईरान बहुत ज्यादा मदद रशिया की कर रहा है। फिलहाल ये जो डील है ये डील पक्की हुई और इसके बाद से ही अमेरिका ये सोच रहा है कि उसका क्या होगा। इसके पीछे बहुत बड़े वजह है, इसके पीछे कई ऐसी वजह है। इकोनॉमिकली भी अगर हम देखें तो ईरान और अमेरिका के बीच कितने बड़े बदलाव आने वाले दिनों में होंगे ये तो आने वाला समय ही बताएगा। तो फिलहाल बैलिस्टिक मिसाइल क्या है, इसकी खूबियां क्या है और अमेरिका क्यों डरा हुआ है, अमेरिका के पसीने क्यों निकल रहे हैं, ये हमने आपको बताया। आप क्या राय रखते हैं इस युद्ध को लेकर और इस डील को लेकर, हमें आप कमेंट कर बता सकते हैं। और भी ऐसे कई वीडियोस के लिए हमें सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी ना भूलें।